नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Manisha Dubey मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, जिसे कि अपन UPSSSSC कहते हैं, मतलब Uttar Pradesh subordinate staff selection commission, उसके द्वारा होम्योपैथी फार्मासिस्ट की वैकेंसी निकली थी और इसके लिए आवेदन लिया गया था बीस छः दो हज़ार चौबीस से लेके उन्नीस सात दो हज़ार चौबीस और इसमें टोटल तीन सौ संतानवे पद के लिए ये आवेदन लिया गया है फ्रेंड्स। तो आज अपन इसी के बारे में डिटेल में जानकारी लेंगे कि आने वाले एग्ज़ाम में क्या-क्या आपके सिलेबस होने वाले हैं, परीक्षा की क्या-क्या योजना रहेगी, किस पैटर्न में एग्ज़ाम लिए जाएंगे, कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आज की वीडियो में अपन इसके बारे में पूरी जानकारी लेंगे। भेषजक होम्योपैथी के सीधी भर्ती के लिए रिक्त पदों पर चयन हेतु लिखित परीक्षा की एवं परीक्षा योजना एवं पाठ्यक्रम के बारे में इसमें जानकारी दी गई है। प्रश्नगत परीक्षा में एक प्रश्न पत्र होगा जिसमें कुल सौ प्रश्न होंगे तथा समय अवधि दो घंटे की रहेगी। परीक्षा के प्रश्न वस्तुनिष्ठ एवं बहुविकल्पी प्रकार के होंगे। प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा। लिखित परीक्षा हेतु प्रत्येक गलत उत्तर के लिए ऋणात्मक अंकन निगेटिव मार्किंग का प्रावधान है, जो उस प्रश्न हेतु निर्धारित अंक का पच्चीस प्रतिशत अर्थात एक बटे चार होगी। तो टोटल सौ प्रश्न पूछे जाएंगे इसमें और हर एक क्वेश्चन के लिए एक मार्क्स दिए जाएंगे और सभी क्वेश्चन वस्तुनिष्ठ एवं बहुविकल्पी मतलब एमसीक्यूज फॉर्म में रहेंगे और गलत उत्तर के लिए आपको एक बटे चार भाग काट दिया जाएगा। तो इस तरह इसके एग्ज़ाम के पैटर्न रहेंगे।
चलिए अब इसके सिलेबस के बारे में जान लेते हैं कि सिलेबस में क्या-क्या रहेंगे। तो इसको भाग तीन में बांटा गया है, भाग एक, भाग दो एवं भाग तीन। तो भाग एक में क्या-क्या आएगा आपके आने वाले एग्ज़ाम में? प्राथमिक मानव शरीर रचना विज्ञान और शरीर क्रिया विज्ञान, जिसे कि अपन Human Anatomy कहते हैं, प्रत्यात्मक होम्योपैथी, जैव रसायन और बारह ऊतक उपचार। तो प्राथमिक मानव शरीर रचना और विज्ञान शरीर क्रिया विज्ञान से कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे? पंद्रह क्वेश्चन और पंद्रह मार्क्स के रहेंगे ये, मतलब हर एक क्वेश्चन को एक नंबर दिया जाएगा। उसी तरह प्रत्यात्मक होम्योपैथी, जैव रसायन और बारह ऊतक उपचार, ये टोटल इसके दस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इसके दस अंक रहेंगे। क्लिनिकल पैथोलॉजी और टॉक्सिकोलॉजी के दस क्वेश्चन रहेंगे, दस मार्क्स रहेंगे इसके भी। होम्योपैथी फार्मास्यूटिक्स एवं फार्मास्यूटिकल रसायन के पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इसके पंद्रह मार्क्स रहेंगे। उसी तरह स्वास्थ्य शिक्षा और सामुदायिक Pharmacy के दस क्वेश्चन रहेंगे और इसके दस मार्क्स रहेंगे और टोटल दो घंटे की अवधि रहेगी परीक्षा की, ये याद रखिएगा आप लोग। उसी तरह ड्रग स्टोर और व्यवसाय प्रबंधन के पाँच क्वेश्चन पूछे जाएंगे और इसके भी पाँच मार्क्स रहेंगे। उसी तरह भाग टू में क्या है, कंप्यूटर एवं सूचना प्रौद्योगिकी की अवधारणाओं एवं इस क्षेत्र में समसामयिक प्रौद्योगिकी की विकास एवं नवाचार का ज्ञान, तो इसके पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इसके पंद्रह मार्क्स रहेंगे।
भाग थ्री में उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित सामान्य जानकारी, इसके बीस प्रश्न रहेंगे एवं बीस अंक रहेंगे। तो इसमें टोटल कितने हो गए, हंड्रेड क्वेश्चन और हंड्रेड मार्क्स। ठीक है, तो टोटल सभी को मिला करके हंड्रेड क्वेश्चन हो रहे हैं और हंड्रेड मार्क्स के रहेंगे। दो घंटे की समय अवधि रहेगी और हर एक प्रश्न को एक अंक रहेगा और गलत आंसर देने पर एक बटे चार भाग काट दिए जाएंगे। ठीक है, तो नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी, इस बात को हमेशा ध्यान रखिएगा आप लोग। तो क्वेश्चन को अच्छे से अटेम्प्ट कीजिएगा। तो इसमें डिटेल में जानकारी दी गई है। भाग एक में जो प्राथमिक मानव शरीर रचना विज्ञान और शरीर क्रिया विज्ञान है, जिसे कि अपन Human Anatomy कहते हैं, उसमें इसके अंतर्गत क्या क्या आएगा तो इसके बारे में आप लोग डिटेल में देखिएगा। ठीक है, ये आप लोग को मिल जाएगा इसके बारे में जानकारी कि इस, इसके अंतर्गत आपको क्या-क्या पढ़ना है। ठीक है, तो आप लोग अभी से एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन शुरू कर दीजिए क्योंकि आप लोग का सिलेबस बहुत ज़्यादा है। तो यदि आप अभी से करेंगे तभी आप सबको कवर कर पाएंगे। उसी तरह पार्ट टू में देखिए, इसमें भी दिया है प्रत्यात्मक होम्योपैथी, जैव रसायन और बारह ऊतक ट्वेल्व टिश्यू रेमेडीज़ हैं। तो इसमें इसके अंतर्गत भी क्या-क्या पूछा जाएगा, इसमें भी पूरी डिटेल में जानकारी दी गई है। थर्ड है क्लिनिकल Pathology एंड टॉक्सिकोलॉजी, इसके अंतर्गत भी पूरी जानकारी दी गई है क्या क्या आएगा इसके अंतर्गत। होम्योपैथी फार्मास्यूटिक्स एवं फार्मास्यूटिकल रसायन, इसके बारे में बताया गया है। तो आप लोग डिटेल में जा कर के इसको देखिएगा। अब इसको साथ में अपन इंग्लिश में भी देख लेते हैं। जो स्टूडेंट हिंदी में अच्छे से समझ नहीं पा रहे हैं तो उनके लिए अपन इंग्लिश में भी इसको रीड कर लेते हैं ताकि दोनों तरह के स्टूडेंट लोग इसको अच्छे से समझ पाएँ। तो इंग्लिश भी देख लेते हैं इसका। इंग्लिश में भी देखिए सिलेबस वही सेम चीज़ है जो हिंदी में दिया है, लेकिन बस ये इंग्लिश में लिखा हुआ है। तो पार्ट वन में क्या रहेगा इसमें, elementary Human Anatomy and Physiology, same चीज़ ही है ये, बस इसमें इंग्लिश में लिखा हुआ है ये। फिफ्टीन क्वेश्चन रहेंगे, फिफ्टीन मार्क्स। सेकंड क्या है, introduc-, introductory homeopathy, biochemistry and twelve tissue remedies, clinical pathology and toxicology, homeopathy pharmaceutics and the pharmaceutical chemistry, health education and community pharmacy, drug store and the business management. तो ये मार्क्स सभी चीज़ सेम है, बस ये इंग्लिश में लिखा हुआ है। उसी तरह पार्ट टू में है knowledge of the concept of the computer and information technology and the contemporary technical development and the innovation in this field. And part three में general information related to the state of Uttar Pradesh. तो टोटल कितने हो गए, हंड्रेड क्वेश्चन और हंड्रेड मार्क्स। दो घंटे मतलब टू आवर की समय रहेगी इसमें एग्ज़ाम देने के लिए आपको, और हर एक क्वेश्चन के गलत आंसर पे आपके वन बाई फोर्थ मार्क्स काट दिए जाएंगे।
तो इस तरह से इसमें पूरे डिटेल में दिया गया है। इसमें भी इंग्लिश में भी दिया गया है elementary human anatomy and physiology के अंतर्गत क्या क्या दिया जाएगा। तो इसको आप लोग अपना डिटेल में देखिएगा यदि आप लोग को ये सिलेबस का पीडीएफ मिल जाए तो। साथ ही साथ जैसे कि Human Anatomy है, Physiology है, Biochemistry है, ट्वेल्व टिश्यू रेमेडीज़ है, तो इसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया है, तो आप मेरे चैनल में जा कर के देख सकते हैं। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में मैं सभी वीडियो के लिंक दे दूँगी, तो आप लोग जा कर के वन बाई वन आप देख सकते हैं। साथ ही साथ अभी हमने फ्रेंड्स Pharmacy के चैप्टर वाइज भी रिवीजन स्टार्ट कर दिए हैं, तो उसको भी आप लोग जा कर के ज़रूर देखें, क्योंकि Pharmacy है तो आपको एग्ज़ाम में आएंगे ही आएंगे। तो चैप्टर वाइज आप लोग जा कर के ज़रूर देखें, मैं लिंक भी दे दूँगी डिस्क्रिप्शन में, तो आप लोग के लिए हेल्पफुल रहेगा फ्रेंड्स। तो आज का वीडियो यहीं पर एंड करती हूँ फ्रेंड्स। होप करती हूँ आज का वीडियो आप लोग के लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। और यदि आप मेरे साथ ऐसे जुड़े रहना चाहते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें फ्रेंड्स, जिससे आपको आगे आने वाले नेक्स्ट वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मिल पाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Take care, thank you and best of luck.